नमस्कार दोस्तों, Hospitality Careers में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे कि क्वेश्चन पेपर का पैटर्न क्या रहेगा और mode of selection for examination क्या रहेंगे। तो सबसे पहले पैटर्न ऑफ क्वेश्चन पेपर, आपके cateringassistantquestionpaper में टोटल 120 क्वेश्चन होगा। 120 क्वेश्चन, ईच क्वेश्चन कैरी 1 मार्क्स, तो टोटल मार्क्स हो गए 120 मार्क्स, जिसमें रीजनिंग एबिलिटी 15 नंबर के होंगे तो उसके लिए 15 क्वेश्चन होगा। जनरल अवेयरनेस 15 क्वेश्चन होंगे जो कि 15 मार्क्स का होगा। हिंदी 10 मार्क्स का होगा, इंग्लिश 10 मार्क्स का होगा, कंप्यूटर 10 मार्क्स का होगा और सब्जेक्ट नॉलेज 60 मार्क्स के होंगे। तो आपके टोटल क्वेश्चन हो गए 120 और टोटल मार्क्स हो गया 120। So every question carry 1 mark, तो total number, total marks is 120 marks. इस बार एक नया एडिशन हुआ है। अभी तक जो पेपर होते थे उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं था, बट इस बार निगेटिव मार्किंग आपके क्वेश्चन पेपर में है। तो ये बात अपने माइंड में रखें जब क्वेश्चन आप करेंगे कि निगेटिव मार्किंग है, तो जो आपको, जो आपको क्वेश्चन मालूम रहे, जिस पे आप 100% श्योर रहें, उसी क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें। इस बार निगेटिव मार्किंग है, अगर आप चार क्वेश्चन, अगर आप चार क्वेश्चन रॉन्ग करोगे तो एक नंबर डिडक्ट हो जाएंगे। For every one wrong question one by fourth mark will be deducted. पिछली बार कट ऑफ गया था जनरल का 92 और ओबीसी का 87, 88। इस बार उम्मीद है कि कट ऑफ कम जाएगा क्योंकि इस बार नया एडिशन हुआ है जो कि निगेटिव मार्किंग, और इस बार जो वैकेंसी आई है in compare to other year triple आई है। इस बार टोटल वैकेंसी है 87, पिछले बार 37, 32 ऐसी वैकेंसी आती थी। तो इस बार उम्मीद है कि कट ऑफ कम जाएगा क्योंकि निगेटिव मार्किंग का एडिशन हुआ है और दूसरी बात वैकेंसी ज़्यादा निकली है। तीसरी की ड्यूरेशन कितना रहेगा आपके क्वेश्चन पेपर का, that is two and half hour duration of the test रहेगा। अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बुक के बारे में कि किस सब्जेक्ट के लिए कौन सी बुक रेफर आप करेंगे जो कि आपके लिए सही रहेगा। एक रिक्वेस्ट है आपसे, कृपया इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।